जय हिंद विद्यार्थियों, मैं रामनाथ पटले इस यूट्यूब चैनल Masab ji में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस कालखंड में हम हायर सेकेंडरी बोर्ड परीक्षा कला संकाय के भूगोल विषय के प्रश्न पत्र एवं माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी आदर्श उत्तर यानी Marking Scheme की जानकारी लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम जिस प्रश्न पत्र का हल आपको बताने जा रहे हैं, ये हल माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा परीक्षकों को उपलब्ध कराया जाता है। इससे आपको प्रश्नों के सटीक उत्तर लिखने में सहायता मिलेगी। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे आग्रह है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको Masab ji के आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। यह आप देख रहे हैं माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी की गई Marking Scheme, जो कि भूगोल यानी Geography विषय की है। और ये जो प्रश्न पत्र आप देख रहे हैं, भूगोल विषय का यह प्रश्न पत्र कुल सत्तर अंकों का होगा, शेष तीस अंकों की आपकी प्रायोगिक परीक्षा होती है। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्न क्रमांक एक से। सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है, रुको और जाओ निश्चयवाद संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? यहाँ पर सही उत्तर है चौथा, ग्रिफिथ टेलर। ब, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? तो यहाँ सही उत्तर है अफ्रीका। स, मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किस विद्वान की देन है? तो उत्तर है दूसरा, डॉक्टर महबूब उल हक। अगला प्रश्न है, सोवियत संघ में सामूहिक कृषि को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? तो सही उत्तर है कोलखोज। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी एकल कृषि नहीं है? तो यहाँ पर सही उत्तर है मिश्रित कृषि। अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर प्रश्न पत्र का इंग्लिश वर्जन। प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर एक, मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी और क्रियाशील खालिस्तान के मध्य परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन करता है। तो यहाँ रिक्त स्थान में हम लिखेंगे मानव। दूसरा, मानव विकास की अवधारणा खालिस्तान विद्वान की देन है। तो यहाँ हम लिखेंगे डॉक्टर महबूब उल हक। तीसरा, फूलों की कृषि खालिस्तान कहलाती है। तो यहाँ हम लिखेंगे पुष्पोत्पादन। चौथा, सहकारी कृषि का सफल परीक्षण खालिस्तान देश में किया गया है। तो यहाँ हम लिखेंगे डेनमार्क। पांचवा, भारत में विशालतम भाषाई समूह खालिस्तान है, भारतीय आर्य। छठवां, सन 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या खालिस्तान करोड़ है, 121 करोड़। प्रश्न क्रमांक तीन, सही जोड़ियां मिलाइए। कॉलम आ में पहले नंबर पर है भारत का जनसंख्या घनत्व, तो इसकी जोड़ी हम बनाएंगे। दूसरा, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से।
ब खनन नगर की जोड़ी तीसरा झरिया से, स सांस्कृतिक नगर की जोड़ी चौथा वाराणसी, कहवा की जोड़ी पहला रोपण कृषि और भारत की प्रथम संपूर्ण जनगणना की जोड़ी पांचवा अठारह सौ इक्यासी। ये जोड़ी पहले से ही सही है। प्रश्न क्रमांक चार, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। नंबर एक, प्रवास किसे कहते हैं? जनसंख्या का स्थानांतरण प्रवास कहलाता है। दूसरा, एशिया का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो उत्तर है 146 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तीसरा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक है? तमिलनाडु। चौथा, संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रमुख लोहा इस्पात उद्योग कौन सा है? पिट्सबर्ग। पांचवा, कोई दो प्रमुख रेशेदार फसलें कौन सी हैं? कपास और जूट। छठवां, वर्तमान परती भूमि क्या है? एक वर्ष या इससे कम समय तक कृषि रहित भूमि को वर्तमान परती भूमि कहते हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच, सत्य असत्य लिखिए। नंबर एक, जल अचक्रीय संसाधन है, असत्य। दूसरा, अभ्रक को भूरा हीरा कहा जाता है, सत्य। तीसरा, मुंबई भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक पत्तन है, सत्य। चौथा, कोलकाता बंदरगाह कृष्णा नदी पर अवस्थित है, असत्य, यह हुगली नदी पर है। पांचवा, सूखा संभावित क्षेत्र विकास कार्यक्रम की शुरुआत छठवीं पंचवर्षीय योजना में हुई, असत्य है। सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम की शुरुआत चौथी पंचवर्षीय योजना में हुई। छठवां, गन्ना खाद्यान्न फसल है, असत्य है, गन्ना एक नकदी फसल है। प्रश्न क्रमांक छह से तेरह तक दो अंक वाले प्रश्न हैं। प्रश्न क्रमांक छह, संभववाद क्या है, लिखिए। तो उत्तर है संभववाद। संभववाद में प्राकृतिक नियमों का अनुपालन करके हम प्रकृति पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। छठवां का अथवा पर्यावरणीय निश्चयवाद क्या है, लिखिए। पर्यावरणीय निश्चयवाद मनुष्य को प्राकृतिक शक्तियों एवं नियमों का पालन करते हुए जीवन व्यतीत करना चाहिए, क्योंकि प्रकृति सर्वशक्तिमान है, अर्थात मनुष्य प्रकृति का दास है। प्रश्न क्रमांक सात, जनसंख्या परिवर्तन के घटक कौन से हैं? उत्तर है जनसंख्या परिवर्तन के घटक जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास। सातवां का अथवा प्रवास के कोई चार प्रतिकर्ष कौन से हैं? प्रवास के कारक या प्रतिकर्ष, रहन सहन की निम्न दशाएं, दूसरा राजनीतिक उपद्रव, तीसरा प्राकृतिक विपदाएं और चौथा सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन। प्रश्न क्रमांक आठ, उत्प्रवासी किसे कहते हैं? What are immigrants? उत्तर है उत्प्रवासी ऐसे प्रवासी जो एक स्थान से बाहर चले जाते हैं उन्हें उत्प्रवासी कहते हैं। अथवा में प्रश्न है, विश्व में उच्च जनसंख्या घनत्व के अनेक क्षेत्र हैं, ऐसा क्यों?
विश्व में उच्च जनसंख्या घनत्व के कारण, भौगोलिक कारण जिनमें जल की उपलब्धता, भू आकृति, जलवायु के कारण, विश्व में कुछ क्षेत्र में दक्षिणी एशिया एवं यूरोप महाद्वीप में विश्व का सर्वाधिक जनघनत्व पाया जाता है। प्रश्न क्रमांक नौ, निर्वाह कृषि क्या है, लिखिए। निर्वाह कृषि, इसमें बोए गए खेत बहुत छोटे छोटे होते हैं एवं खेती भी पुराने औजारों से की जाती है। उसके उत्पादों का किसान के घर में ही उपयोग कर लिया जाता है, इसे जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। अथवा में प्रश्न है, सहकारी कृषि किसे कहते हैं? कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर। सहकारी कृषि जब कृषकों का एक समूह अपनी कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए स्वेच्छा से एक सहकारी संस्था बनाकर कृषि कार्य संपन्न करें तो उसे सहकारी कृषि कहते हैं। प्रश्न क्रमांक दस, कृषि सेक्टर में भारतीय श्रमिकों का सर्वाधिक अंश क्यों संलग्न है? उत्तर है, भारत कृषि प्रधान देश है। कुल श्रमजीवी जनसंख्या का लगभग चौवन दशमलव छः प्रतिशत कृषक और कृषि मजदूर हैं, इसलिए कृषि सेक्टर में सर्वाधिक श्रमिक लगे हुए हैं तथा कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार है। प्रश्न क्रमांक दस का अथवा भारत में श्रमिकों को कौन से तीन वर्गों में बांटा गया है? तो उत्तर है, भारत में श्रमिकों के तीन वर्ग, मुख्य श्रमिक, सीमांत श्रमिक और अश्रमिक। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, गैरिसन अर्थात सैनिक नगर किसे कहते हैं? गैरिसन या सैनिक नगर, इन नगरों का विकास सेना संबंधित कार्यों के लिए हुआ है, जैसे अंबाला, जालंधर, महू, बबीना एवं ऊधमपुर आदि। यहाँ सैनिकों के प्रशिक्षण एवं देश की सुरक्षा के अस्त्र शस्त्रों के भंडार होते हैं। अथवा में प्रश्न है, स्मार्ट सिटी मिशन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उत्तर है, स्मार्ट सिटी मिशन का उद्देश्य शहरों को बढ़ावा देना है, जो कि आधारभूत सुविधा, साफ सफाई एवं सतत पर्यावरण और अपने नागरिकों को बेहतर जीवन प्रदान करते हैं। प्रश्न क्रमांक बारह, ट्रांस साइबेरियन रेलमार्ग की कोई दो विशेषताएं लिखिए। ट्रांस साइबेरियन रेलमार्ग की विशेषताएं, यह रेलमार्ग विश्व का सबसे लंबा रेलमार्ग है और दूसरा, यह रेलमार्ग साइबेरिया क्षेत्र के विकास का आधार बन गया है। इन दो विशेषताओं के अतिरिक्त अन्य सही विशेषता लिखने पर दो अंक मिलेंगे। अथवा में प्रश्न है, फुटकर व्यापार किसे कहते हैं? फुटकर व्यापार का आशय ऐसा व्यापार जिसमें रेहड़ी, द्वार द्वार, ट्रकों, साइकिलों द्वारा सड़कों के किनारे विभिन्न प्रकार की उपभोक्ता वस्तुओं का विक्रय किया जाता है, उसे फुटकर व्यापार कहते हैं। प्रश्न क्रमांक तेरह, नमामि गंगे स्वच्छता कार्यक्रम के दो उद्देश्य कौन से हैं?
तो उत्तर है, नमामि गंगे स्वच्छता कार्यक्रम के उद्देश्य शहरों में सीवर ट्रीटमेंट की व्यवस्था कराना और दूसरा नदी के किनारों पर वनीकरण जिससे जैव विविधता में वृद्धि हो। इनके अलावा अन्य कोई सही उत्तर लिखने पर अंक दिए जाएंगे। प्रश्न क्रमांक तेरह का अथवा है, ध्वनि प्रदूषण की दो हानियां लिखिए। ध्वनि प्रदूषण की हानियां, ध्वनि प्रदूषण की अधिकता के कारण बहरापन एवं चिड़चिड़ापन हो सकता है। दूसरा, क्षमता से अधिक शोर के कारण मानसिक एवं शारीरिक स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा अन्य कोई सही बिंदु लिखने पर भी दो अंक दिए जाएंगे। प्रश्न क्रमांक चौदह, स्वेज नहर के कोई तीन महत्व लिखिए। स्वेज नहर के महत्व, पहला, यूरोप एवं एशिया महाद्वीप के बीच की दूरी कम हो गई है जिससे समय एवं पूंजी की बचत हुई है। दूसरा, विश्व की तीन चौथाई जनसंख्या की परिवहन आवश्यकताओं की पूर्ति हुई है। और तीसरा, इसके बनने से यूरोप एवं एशिया के मध्य व्यापार में वृद्धि एवं परिवहन लागत कम हुई है। उपरोक्त के अलावा अन्य कोई सही बिंदु लिखने पर भी अंक दिए जाएंगे। अथवा में प्रश्न है, बंदरगाहों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रवेश द्वार क्यों कहते हैं? बंदरगाह एवं पत्तन वह स्थान होते हैं जहां पर भारी मात्रा में माल विदेशों से आता है और यहीं से देश के आंतरिक भागों में भेजा जाता है। यहाँ बड़े-बड़े जहाज ठहरते हैं, ईंधन भरना, मरम्मत का कार्य करना आदि। साथ ही देश से कच्चा एवं निर्मित माल विदेशों को भेजा जाता है। अतः पत्तनों अर्थात बंदरगाहों को विदेशी व्यापार का प्रवेश द्वार कहा जाता है, जैसे मुंबई, न्यूयॉर्क आदि। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, बाजारीय सब्जी कृषि नगरीय क्षेत्रों के समीप ही क्यों की जाती है? प्रश्न क्रमांक पंद्रह, बाजारीय सब्जी कृषि नगरीय क्षेत्रों के समीप ही क्यों की जाती है? उत्तर है, बाजारीय सब्जी की कृषि अत्यधिक मांग एवं खपत के कारण नगरीय क्षेत्रों के समीप ही की जाती है। इस प्रकार की कृषि में अत्यधिक श्रमिक एवं पूंजी लगती है, जिससे उच्च लागत की पूर्ति नगरीय क्षेत्रों में होती है, क्योंकि इन नगरों में उच्च आय के उपभोक्ता रहते हैं। अथवा में प्रश्न है, मिश्रित कृषि की कोई तीन विशेषताएं कौन सी हैं? उत्तर है, मिश्रित कृषि की तीन विशेषताएं। पहला, मिश्रित कृषि में फसलों के उगाने के साथ साथ पशुपालन का कार्य भी किया जाता है। दूसरा, इसमें खेतों का आकार मध्यम होता है। तीसरा, मिश्रित कृषि में उन्नत बीजों, श्रम तकनीक, पूंजी का अधिक प्रयोग किया जाता है। साथ ही चारे की फसलों का उत्पादन भी किया जाता है। उपरोक्त के अलावा अन्य सही बिंदु लिखने पर भी अंक दिए जाएंगे। प्रश्न क्रमांक सोलह, भारत के कुछ राज्यों में अन्य राज्यों की अपेक्षा श्रम सहभागिता ऊंची क्यों है?
उत्तर है, भारत के कुछ राज्यों में ऊंची श्रम सहभागिता के कारण। भारत के इन राज्यों में हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय आदि राज्यों में आर्थिक क्रियाओं के निष्पादन के लिए अनेक कामगारों, श्रमिकों की आवश्यकता पड़ती है। अतः इसलिए भारत के कुछ राज्यों में अन्य राज्यों की अपेक्षा श्रम सहभागिता ऊंची है। अथवा में प्रश्न है, भारत की जनसंख्या की कोई तीन विशेषताएं कौन सी हैं? भारत की जनसंख्या की विशेषताएं: उच्च जनसंख्या वृद्धि दर एवं अत्यधिक जनसंख्या, दूसरा ग्रामीण जनसंख्या की अधिकता और तीसरा कार्यशील उत्पादक जनसंख्या की कमी आदि। विद्यार्थियों, चूंकि यह तीन अंक वाला प्रश्न है इसलिए प्रत्येक बिंदु का आपको वर्णन भी करना है, तभी आपको पूरे तीन अंक मिलेंगे। प्रश्न क्रमांक सत्रह, इंदिरा गांधी नहर का सिंचाई पर क्या सकारात्मक प्रभाव पड़ा? इंदिरा गांधी नहर का सिंचाई पर सकारात्मक प्रभाव। इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र में सिंचाई की सुविधाओं के कारण कृषि योग्य भूमि में वृद्धि हुई है। यहाँ अब गेहूं, मूंगफली, कपास एवं चावल की कृषि भी की जाने लगी है एवं पर्यावरणीय विकास हुआ है। मृदा में नमी लंबी अवधि तक बनी रहती है। प्रश्न क्रमांक सत्रह का अथवा है, भारत में भू संसाधनों की कोई तीन पर्यावरणीय समस्याएं कौन सी हैं, लिखिए। उत्तर है, भारत में भू संसाधनों की पर्यावरणीय समस्याएं निम्नलिखित हैं। नंबर एक, भूक्षरण यानी मृदा अपरदन की समस्या। दूसरा, जल भराव की समस्या। तीसरा, मृदा में लवणीकरण की समस्या और चौथा, भूमि में नमी की समस्या। तो विद्यार्थियों, चूंकि ये तीन अंक का प्रश्न है इसलिए कोई किन्हीं तीन बिंदुओं का आपको वर्णन भी करना है। प्रश्न क्रमांक आठ, भरमौर जनजातीय विकास कार्यक्रम के कौन से सामाजिक लाभ प्राप्त हुए? उत्तर है, भरमौर क्षेत्र में जनजातीय विकास कार्यक्रम के सामाजिक लाभ। इस क्षेत्र की गद्दी जनजाति के जीवन स्तर में सुधार हुआ है। दूसरा, साक्षरता दर में तीव्र वृद्धि हुई। तीसरा, लिंगानुपात में सुधार एवं बाल विवाह पर रोक। चौथा, इस क्षेत्र की स्त्री साक्षरता दर 2011 में पैंसठ प्रतिशत हो गई है। पांचवा, गद्दी जनजाति के सामाजिक आर्थिक जीवन में सुधार हुआ है। प्रश्न क्रमांक 18 का अथवा है, ऊर्जा के परंपरागत एवं अपरंपरागत स्रोतों में चार अंतर लिखिए। ऊर्जा के परंपरागत साधन, ये साधन समाप्य एवं सीमित होते हैं और अपरंपरागत साधन ये अक्षय और असमाप्य होते हैं, अर्थात कभी समाप्त नहीं होते। परंपरागत साधन में कोयला, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस आदि हैं और अपरंपरागत साधनों में सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस आदि आते हैं। ऊर्जा के परंपरागत साधन, इनके द्वारा विभिन्न प्रकार के पर्यावरणीय प्रदूषण होते हैं। ऊर्जा के अपरंपरागत साधनों के प्रयोग से पर्यावरणीय प्रदूषण नहीं होते। चौथा, ऊर्जा के परंपरागत साधन का प्रयोग उद्योगों, मशीनों, परिवहन आदि में होता है। ऊर्जा के अपरंपरागत साधनों का प्रयोग व्यापारिक दृष्टि से कम होता है। तो इस प्रकार कम से कम चार अंतर लिखने पर पूरे चार अंक दिए जाएंगे।
प्रश्न क्रमांक 19, विश्व के दिए गए मानचित्र में दर्शाए गए स्थानों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। संयुक्त राज्य अमेरिका का सर्वाधिक कपास उत्पादक क्षेत्र, दूसरा ऑस्ट्रेलिया का विरल जनसंख्या का क्षेत्र, तीसरा स्वेज नहर, चौथा ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग और पांचवा मुंबई बंदरगाह। और अथवा में प्रश्न है, विश्व के मानचित्र में दर्शाए गए स्थानों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। सिडनी ट्रांस कैनेडियन रेल मार्ग, अफ्रीका का विरल जनसंख्या का क्षेत्र और दक्षिण अमेरिका का वाणिज्य पशुपालन क्षेत्र, मलेशिया का रबर उत्पादक क्षेत्र। आपको इन स्थानों को पहचान कर लिखना है। जैसे उत्तर अमेरिका में जो स्थान है इसे हम पहचान कर लिखेंगे। एक रेल मार्ग बना हुआ है, यहाँ पर ये नहर बनी हुई है और ये है आंसर। ये ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है। उत्तर अमेरिका में जो ये स्थान दिखाया गया है यह संयुक्त राज्य अमेरिका का सर्वाधिक कपास उत्पादक क्षेत्र है। स्वेज नहर को यहाँ प्रदर्शित किया गया है। मुंबई बंदरगाह भारत और ऑस्ट्रेलिया का विरल जनसंख्या का क्षेत्र। ये प्रश्न क्रमांक 19 का अथवा इसमें भी मानचित्र में कुछ स्थान प्रदर्शित किए गए हैं और हमको इन स्थानों को पहचान कर लिखना है। स्थानों के नाम भी प्रश्न में दिए गए हैं, बस आप थोड़ी सावधानी से अगर इनको देखेंगे तो सही आंसर आप जान सकेंगे और लिख सकेंगे। ये 19 के अथवा का आंसर है। यहाँ दक्षिण अमेरिका में जो रेखांकित किया गया है यह है दक्षिण अमेरिका का वाणिज्य पशुपालन क्षेत्र। ये जो रेल मार्ग यहाँ दिखाया गया है यह है ट्रांस कैनेडियन रेल मार्ग उत्तर अमेरिका में। अफ्रीका महाद्वीप में यह जो स्थान दिखाया गया है यह अफ्रीका का विरल जनसंख्या का क्षेत्र है। मलेशिया का रबर उत्पादक क्षेत्र ये प्रदर्शित किया गया है और ऑस्ट्रेलिया का यह सिडनी नगर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में प्रदर्शित किया गया है। प्रश्न क्रमांक 20, यह भी पाँच अंक का प्रश्न है। इसमें भारत के मानचित्र में हमें निम्नलिखित को दर्शाना है। इंदिरा गांधी नहर, मुंबई सर्वाधिक जूट उत्पादक क्षेत्र, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व का क्षेत्र और हजीरा विजयपुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन। या तो इन पाँच स्थानों को हम मैप में दिखाएँगे या ये अथवा में पाँच अन्य स्थान दिखाए गए हैं। सर्वाधिक कपास उत्पादक क्षेत्र, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व का क्षेत्र, सर्वाधिक कहवा उत्पादक क्षेत्र, डिगबोई और सिंगरैनी। प्रश्न पत्र के साथ ही आपको मानचित्र भी दिया जाएगा।
प्रश्न पत्र के साथ ही लगा हुआ मानचित्र होगा, जिसमें हम दिए गए स्थानों को प्रदर्शित करके इसे प्रश्न पत्र से अलग करेंगे और उत्तर पुस्तिका में अटैच करेंगे। तो ये प्रश्न क्रमांक 20 इंदिरा गांधी नहर यहाँ प्रदर्शित की गई है। दूसरा मुंबई नगर, तीसरा सर्वाधिक जूट उत्पादक क्षेत्र, सर्वाधिक जूट उत्पादक क्षेत्र ये पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश से लगा हुआ ये पूरा क्षेत्र। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व का क्षेत्र यह पूर्वोत्तर का क्षेत्र है जो कि चीन की सीमा से लगा हुआ है। और हजीरा विजयपुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन ये यहाँ प्रदर्शित की गई है। प्रश्न क्रमांक 20 का अथवा इसमें हमको प्रदर्शित करना है कपास उत्पादक क्षेत्र, यह महाराष्ट्र और कुछ क्षेत्र गुजरात का यहाँ प्रदर्शित किया गया है। दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व का क्षेत्र, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व का क्षेत्र यह उत्तर प्रदेश और बिहार का क्षेत्र या गंगा का मैदान हम कह सकते हैं। तीसरा है सर्वाधिक कहवा उत्पादक क्षेत्र, सर्वाधिक कहवा उत्पादक क्षेत्र यहाँ दक्षिण भारत में, ये पूर्वोत्तर आसाम में डिगबोई, यह सिंगरैनी स्थान है। विद्यार्थियों, आप मानचित्र भरने का पर्याप्त अभ्यास करें। विश्व के मानचित्र में तो स्थान भी प्रदर्शित किए जाते हैं, आपको केवल उन्हें पहचान कर लिखना होता है, किंतु भारत के मानचित्र में विभिन्न स्थानों को आपको प्रदर्शित करना होता है। तो पर्याप्त अभ्यास से ही आप इन प्रश्नों के उत्तर में पूरे अंक ले पाएंगे। तो आशा है आज के इस कालखंड में कक्षा 12वीं भूगोल विषय के भूगोल विषय की बोर्ड परीक्षा के प्रश्न पत्र एवं मंडल द्वारा जारी आदर्श उत्तर का यह वीडियो आपको उपयोगी लगा होगा। इसे अपने सहपाठियों से भी शेयर करें। और पुनः आग्रह है, अगर अभी तक आपने Masab ji को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि Masab ji के आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।